स्पॉंसर्ड बाइ फूड एड़ा, मुंबाइस फेमिस फास्ट फूड ब्रैंड रामपाल सर्वा के नेत्रत में सेकडो कारिकरताओने महा महीम राष्टपती के नाम जीला कलेक्टर सीप्रसाद एम नगाते को ग्यापन सोपा कॉंग्रेस का रिलैसिक अलेक्टरेट परिसर तक पैदल मार्श निकला वे केंदर सरकार के खिलाफ नारी बाजिकर हला बोल प्रदशन किया इसके बाद समीधार बचाओ संगर समीती राजिस्थान के नेत्रत में जाती विशेश के यूवक पर एभधर भासा का प्रयोग करने वद्धमकी देने के मामले में मुकत्मा दर्ज कर कानूनी कारवाई के मांग को लेकर पुलिस अधिक्षक विकास सर्मा को ग्यापन सोप मामला बाजिन्दा ग्राम पंचैत के गडवाई ग्राम का बताया जा रहा है जहांके यूवक राजुलाल बलाई को गांग के एक वक्ति द्वारा निरंतर अत्याचार कर जाती सूचक गालिया देकर अपमानित करने का मामला बताया जा रहा है गांवाजियों ने यूवक क बद्दोर पंचाई सिमिती के बाजूंदा ग्राम पंचाईद के घडवई गाउं का जो राजूलाल बली है जिनके साथ एक दम्मी केंडिट है सरपंच का काम देखता है गौपालनाथ जोगी जिसने आए दिन मांसिक रूप से उनको परतारित कर रहा है जातिकत परतारित कर लिए और उसके हालत सीरियस है और अभी एमजी होस्पिटल विलोडा में एड्मिट है लेकिन पूरू में भी एस्पी साब को और बद्नूर खाने समंधित खाने को रिपोर्ट देने के बाउजूत भी एफायर दर्जनी हुई है उनकी हालत सीरियस है इसलिए आज हम लोग जिला सीरियस है उसके बाद नर्बदा विहार कॉलोनी वासियों ने बढ़ती चोरियों की वारदातों की रोग ठाम के लिए जिला पुलिस को अउगत कराया उनका कहना था कि कॉलोनी में चोरी की बढ़ती वारदातों उनके आतंक से परिशान होकर आज जिला कलेक्टर के बाहर जमकर नारेबाजी की और पुलिस प्रसासनर मुडदाबाद और प्रतापनगर पुलिस हायाई के नारे लगए उन्हों ने कॉलोनी की सुरक्सां गस बढ़ाने की गोभार के मांग की उन्हें ने कहा कि वहां आये दिन चोरियां होती रहती है पुरु में भी चार बा प्रतान अगर थान अधिकारी दवरा कोई कारवाई अभी तक नहीं किया गया और पीच में एक बार सिंटु बावु के द्वारा गया था अधिकारी को चिंट किया गया अभी तक कोई संतुष जबाब नहीं मिला ना उसके कोई मालकी बरादुगी हुई आज हम लोगों ने हमारा यही डिमांड आए कि साफ जल से जल फिरित परिवार को न्याय मिले और हमारे कालोनी में पुलिस परसाशन द्वारा गस्त को बढ़ाया जाए और पूरी कालोनी वाले डर से बैवेत हैं परसो की राद चार चोर जो CCTV कैमरी में देखा जा रहा है बाउंडरी से क्रास करके अंदर आए हैं और हर एक मकान को टार्च बारती हुए देखे हैं और जो सुने मकान थे दो मकान को कल की राद को दो बजे उन्होंने तोड़ा है और हम लोग राद में जगे हुए थे करने के साथ दिन को करवाई करें और मेरा नाम शुदिर सिञ्ग जो हम सभी कालोनिय वा सिओके से अपनी बात रखनेया हैं और सभी मीडिया बंदों को बहुत बहुत धन्यबाद इस बात को प्रकासित करें और आप लोग का स्वयोग रहें तो हमारे जो माल वराज परिवार को न्याद लिए साथ ही सांगानेरी गेट के आसपास के वाड़ नमर 59 के निवासियों ने कॉलोनिय में पानी की सप्लाई पूरी नहीं होने को लेकर मोहमद सलीम के नेतरत में ग्यापन सोपा क्याता, अगभर पानी की सप्लाई होती हैं पिछले एक महईनों से पानी की सप्लाई परापर नहीं हो रही है. पास ीन पानी आता है और बंद हो जाता मुलेधे आसपास के लोग इतने परिशान है पानी की तेसे नहीं आने के लिए तहियार है। घर नहीं होती है तो में पर पानी को लेकर आएंगे और एक बड़ा अंदूलन करेंगे। पानी के ऐसी समझ्या है कि वो एक नेसेसरी चीज है, पानी के बिना जीवनी नहीं है, तो पानी तो होना जुरूरी है, उसके लिए मैं बार-बार रेगुलर पीड़ोडी के बाख से और सबसे बार-बार रेख लब मैं उनको अवगत कराता रहता हूं, लेकिन उनका यही इस तरह, आज कलिक्टिर परडिसर में सुबे से ही ग्यापन देने वालों की खासी बीड नजर आई, सभी ने अपनी अपनी मांगे, अपने अपने रूप से रखी